कमलादेवी का जन्म मैंगलोर में हुआ और वह गौड़ सारस्वत ब्राह्मण समुदाय में आती थी। उनके पिता ज़िला कलेक्टर थे और प्रगतिशील विचारधारा के व्यक्ति थे। लेकिन कमलादेवी जब बच्ची थी तभी उनकी मृत्यु हो गई और उनकी आगे की परवरिश का जिम्मा उनकी मां ने ही उठाया। हालाँकि 19वीं सदी में लड़कियों के लिए स्कूल की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन कमलादेवी की माँ गिरजाबाई की पढ़ाई लिखाई घर पर ही पंडितों के ज़रिए हुई। पति की मृत्यु और सामाजिक दबाव के चलते माँ गिरजाबाई ने 11 साल की उम्र में बेटी कमलादेवी की शादी करवा दी। लेकिन करीब एक डेढ़ साल बाद ही कमलादेवी के पति की भी मृत्यु हो गई। भले ही उनकी माँ अपनी बेटी के बाल विवाह के लिए उस समय मान गई थी, लेकिन कमलादेवी की माँ ने अपनी बेटी के लिए उन सारे रीति रिवाजों को मानने से इनकार कर दिया जो ब्राह्मण समुदाय में एक विधवा के लिए तय थे। उन्होंने ना कमलादेवी का सिर मुंडवाया, न सफ़ेद साड़ी पहनाई और ना ही किसी अकेली कोठरी में रहकर पूजा पाठ करने को मजबूर किया। गिरजाबाई ने समाज की परवाह किए बगैर न केवल कमलादेवी को स्कूल भेजा, बल्कि खुलकर आगे बढ़ने का रास्ता भी दिखाया। गिरजाबाई महिला एक्टिविस्ट पंडिता रामाबाई और रामाबाई रानाडे की समर्थक थी और उन्होंने कमलादेवी के सामने एनी बेसेंट को एक रोल मॉडल की तरह पेश किया और कमलादेवी ने इन प्रभावशाली महिलाओं से बहुत कुछ सीखा। चेन्नई के क्वींस मेरी कॉलेज में पढ़ते समय कमलादेवी की मुलाकात सरोजिनी नायडू के भाई हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय से हुई। हरिंद्रनाथ अपने समय के जाने माने कवि और नाटककार थे। 20 साल की उम्र में कमलादेवी ने हरिंद्रनाथ से शादी की। हरिंद्रनाथ से शादी पर भी कट्टरवादी तत्वों ने काफ़ी आलोचना की, क्योंकि कमलादेवी एक विधवा थी। और जब आगे चलकर कमलादेवी ने हरिंद्रनाथ से तलाक लेने का फैसला किया, तब भी उन पर काफ़ी सारी उंगलियाँ उठाई गई। लेकिन इन सबको नजरअंदाज कर कमलादेवी ने महिलाओं के सामने हमेशा एक उदाहरण पेश किया। लेकिन इन सबसे पहले वो महात्मा गांधी से प्रभावित थी। साल 1920 के शुरुआती दिनों से ही राजनीति में उनका सुझाव साफ़ था। जब महात्मा गांधी ने 1923 में असहयोग आंदोलन की शुरुआत की, तब कमलादेवी अपने पिता के साथ लंदन में थी। उन्होंने वापस आने का फैसला किया और कांग्रेस सेवा का दल का हिस्सा बन गई। 1926 में उनकी एक अहम मुलाकात हुई। मुलाकात थी मार्गरेट कज़िन्स से। मार्गरेट आयरलैंड की महिलावादी नेता थी। मार्गरेट ने ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस का गठन किया और कमलादेवी इस संस्था की पहली महासचिव बनी। मार्गरेट ने प्रोत्साहन से कमलादेवी ने जल्द ही एक बड़ा कदम उठाया जो उन्हें भारतीय राजनीति में एक अनूठा स्थान देता है। मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला और महिलाओं के इस हक को दिलाने में मार्गरेट की पहली अहम मानी जाती है।
साल 1926 में तब के मद्रास प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के लिए चुनाव हुए। चुनाव से ठीक पहले महिलाओं को चुनाव लड़ने की परमिशन दी गई। मार्गरेट के प्रोत्साहन के बाद कमला देवी ने चुनाव लड़े भी। इस चुनाव में प्रचार के लिए काफ़ी कम समय बचा था। कमला देवी अभी तक वोटर के तौर पर पंजीकृत नहीं थी। आनन फानन में चुनाव की तैयारी की गई। फिर उन्हें महिला कार्यकर्ताओं का समूह बनाया और धुआंधार प्रचार करना शुरू कर दिया। इसमें कमला देवी के पति हरिनाथ ने नाटकों और देशभक्ति के गीत प्रचार के दौरान गाकर उनका प्रचार किया। आखिरी मौके पर चुनाव मैदान में उतरी कमला देवी बहुत कम मतों से हार गई, लेकिन अपने इस कदम के साथ ही चुनाव लड़ने वाली वो पहली महिला भी बनी। कमला देवी के इस कदम से राजनीतिक पदों का दरवाज़ा महिलाओं के लिए खुल गया था। आज़ादी के बाद कमला देवी चट्टोपाध्याय ने कोई भी राजनीतिक पद लेने से साफ़ इनकार कर दिया। तब के मद्रास रीजन के मुख्यमंत्री के कामराज उन्हें राज्यपाल बनाना चाहते थे। जब उन्होंने यह प्रपोजल जवाहरलाल नेहरू के सामने रखा तो नेहरू ने कहा कि आप खुद कमला देवी से पूछिए, अगर वो हाँ कहे तो कोई आपत्ति नहीं होगी। कामराज समझ गए कि कमला देवी कभी किसी सरकारी पद पर बैठने के लिए तैयार नहीं होंगी। आज़ादी के ठीक बाद कमला देवी ने अपना पूरा ध्यान माइग्रेंट्स की पुनर्वास पर लगा दिया था। कोऑपरेटिव मूवमेंट में उनका गहरा विश्वास था। उन्होंने इंडियन कोऑपरेटिव यूनियन का गठन किया। कमला देवी ने लोगों के सहारे माइग्रेंट्स के लिए शहर बसाने का प्लान प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के सामने भी रखा। जवाहरलाल नेहरू इस शर्त पर मान गए कि सरकार से किसी भी तरह की आर्थिक सहायता की उम्मीद न रखी जाए। कमला देवी चट्टोपाध्याय ने इंडियन को ऑपरेटिव यूनियन की मदद से भारत पाकिस्तान के बंटवारे के बाद नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर प्रोविंस से आए शरणार्थियों को दिल्ली के करीब बसाया। वही जगह आज फरीदाबाद नाम से भी जाना जाता है। और ऐसे ही एक स्वतंत्रता सेनानी की कहानी लेकर आ रहे हैं एस एस राजामौली जी अपनी अगली film R R R two में। तो आप हमें बताइए कि आप इस फ़िल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, जिसका नाम है बॉलीग्राड स्टूडियोज।